Hello friends, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं प्रीपोजिशन ऑफ एट, यानी यूजेस ऑफ एट हम सीखने वाले हैं कि एट का यूज़ हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि एट का यूज़ करना है या ऑन का यूज़ करना है, तो आज सारे डाउट मैं इस वीडियो में आपके क्लियर कर दूंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए अब शुरू करते हैं यूज़ ऑफ एट। तो सबसे पहले समझते हैं जो एट होता है उसका हिंदी में मीनिंग होता क्या है। तो एट का जो मीनिंग होता है वो बेसिकली पे या पर होता है। जैसे मैं समय पे आ जाऊंगी, या उस समय पर ये काम होगा, या उस दिन पर ये काम होगा, तो वहाँ पर हम एट का यूज़ करते हैं। तो अब इसके कौन-कौन से रूल हैं वो समझते हैं। तो सबसे पहला रूल है फॉर डेफिनेट टाइम, यानी जब हम किसी को एक निश्चित समय बताते हैं, एक डेफिनेट टाइम बताते हैं कि चार बजे, पाँच बजे, तब वहाँ पर हम एट का यूज़ करते हैं। इसका एग्जाम्पल है he will come at six o'clock, यानी वो छः बजे आएगा। The train will reach at four o'clock, जो ट्रेन है वो चार बजे पहुंचेगी। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक डेफिनेट टाइम को इंडिकेट किया कि ये टाइम, इस टाइम पर ये काम होगा। नेक्स्ट देखते हैं एग्जैक्ट लोकेशन। जब हमें किसी लोकेशन या किसी जगह को एग्जैक्ट बताना होता है कि निश्चित वही जगह है, तब वहाँ पर हम उसका एट का यूज़ करते हैं। जैसे I am at the airport, कि मैं एयरपोर्ट पर हूँ। अब मैं एयरपोर्ट के अंदर हूँ या बाहर हूँ इससे कोई मतलब नहीं है, बस मैं एयरपोर्ट पर हूँ। जैसे हम यूज़ करते हैं एट द डोर, मैं दरवाजे पर हूँ। अब वो आप दरवाजे के अंदर खड़े हैं या बाहर खड़े हैं उससे कोई भी यहाँ पर लेना देना नहीं है। At the railway station, at the corner, at the end of the road, at home. हम यूज़ करते हैं हमेशा एट होम, यानी हम घर पर हैं। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए स्पेसिफिक प्लेस। जब हम कोई निश्चित प्लेस या जगह को बताते हैं, वही चीज़ है जो एग्जैक्ट लोकेशन है वही प्लेस भी है। तो इसको कैसे डिफाइन करते हैं, जैसे I saw my friend at McDonald, मैंने अपने फ्रेंड को कहाँ देखा, मैकडोनल्ड में देखा। समबडी एट द डोर, कोई दरवाजे पर है। तो ऐसी जगहों पे जहां हम निश्चित कोई एक प्लेस बता रहे हैं तो वहां पर हम एट का यूज करते हैं। अब बात करते हैं स्मॉल प्लेस की। स्मॉल प्लेसेस का मतलब है कोई, स्मॉल प्लेसेस का मतलब ये नहीं है कि कोई जगह है वो आपकी छोटी हो गई है। जगह का मतलब है कि कोई छोटा शहर, गांव या कस्बा, वहाँ पर हम एट का यूज़ करते हैं। जैसे I live at Chandpur in Uttar Pradesh, यानी उत्तर प्रदेश में जो चांदपुर जगह है, जो छोटा शहर है, वहाँ पर मैं रहती हूँ। He lives at Chandni Chowk in Delhi, कि वो चांदनी चौक में, अ, रहता है, दिल्ली में जो चांदनी चौक है वहाँ रहता है। तो ये हो गई बात स्मॉल प्लेसेस। जहाँ पे आप किसी गांव का नाम लिखेंगे, कोई छोटे शहर का नाम लिखेंगे, कस्बे का नाम लिखेंगे, वहाँ पर हमेशा एट आता है। अब जैसे हम कहते हैं आई लिव इन मुंबई, हम ये नहीं कहेंगे आई लिव एट मुंबई, क्योंकि मुंबई एक बड़ा शहर है। अगर हम वहीं इसको ऐसे बोल दें कि I live at Mumbai इन महाराष्ट्र, यानी अब देखिए महाराष्ट्र वहाँ पर बड़ा हो गया और मुंबई क्या है उसके आगे छोटा हो गया, तो वहाँ पर हम एट का यूज़ कर सकते हैं। अगर हम केवल मुंबई को अगर इंडिकेट कर रहे हैं तब वहाँ पर हम इन मुंबई करेंगे, क्योंकि मुंबई एक बिग सिटी है। नेक्स्ट बात करते हैं फॉर स्पीड। स्पीड यानी जहाँ पर किसी चीज़ का मोशन होता है या गति होती है वहाँ पर भी हम एट का यूज़ कर लेते हैं। जैसे the train was running at a speed of 200 kilometre. तो किस स्पीड से दौड़ी है, यहाँ पर निश्चित एक डेफिनेट एक स्पीड होनी चाहिए, तभी हम यहाँ पर एट का यूज़ करेंगे, क्योंकि एक डेफिनेट स्पीड है कि दो दो सौ किलोमीटर की स्पीड से ट्रेन दौड़ रही थी, तो इसलिए हमने यहाँ पर एट का यूज़ किया है। अब नेक्स्ट देखते हैं फॉर एज। एज के लिए जब आप किसी पर्टिकुलर कोई एज को आप बताते हैं तो वहाँ पर एट का यूज़ हम करते हैं। जैसे I started teaching at the age of twenty five, मैंने टीचिंग स्टार्ट की थी 25 की उम्र में, तब हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एट का। I learn piano at the age of 19, मैंने पियानो सीखा 19 साल की उम्र में। तो हम यहाँ पर जो डेफिनेट उम्र बताते हैं यानी 19, 25, तो इसके लिए क्या है, हम एट का यूज़ करेंगे। तो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है फॉर डेफिनेट प्राइस। जब हम किसी का निश्चित मूल्य बताते हैं यानी प्राइस बताते हैं तब वहाँ पर भी हम एट का यूज़ करते हैं। जैसे mangoes are selling at the rate, sorry mangoes are selling at rate of rupees twenty per K G, यहाँ पर ऑफ ही आएगा, ऑफ रुपीज़ ट्वेंटी पर के जी, यानी मैंगो जो है वो बिक रहे हैं, किस रेट पर बिक रहे हैं, ट्वेंटी पर K G. I bought bananas at the rate of twenty five per dozen, यानी बनाना मैंने खरीदे हैं पच्चीस रुपये डोजन, यानी एक दर्जन जो मैंने पच्चीस रुपये दर्जन बनाना को खरीदा है। तो इस तरह जहाँ पे आप निश्चित बताते हैं वहाँ पर एट का यूज़ होता है। बिफोर फेस्टिवल नेम, कभी-कभी क्या होता है कि त्योहारों के नाम के साथ भी आ, जुड़ जाता है एट, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप त्यौहार के नाम के साथ एट ही यूज़ करेंगे, आप एट की जगह ऑन प्रपोजिशन भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं, Ram will not come at Holi, Ram Holi पर नहीं आएगा, ये सेंटेंस भी करेक्ट है। अगर हम इस सेंटेंस को इस तरह से बोल लें तो ये भी करेक्ट रहेगा, Ram will not come on Holi, कि राम होली पर नहीं आएगा। तो ऑन भी यहाँ पे प्रोपोजिशन यूज़ हो सकता है और एट भी यहाँ पे प्रीपोजिशन यूज़ हो सकता है। यहाँ पर ये डेफिनेट नहीं है कि फेस्टिवल के आगे आपको एट ही लगाना है, यहाँ ऐसा कुछ भी डेफिनेट नहीं है।
अब देख लेते हैं लास्ट में कि some other uses of at और एट हम कहाँ कहाँ पर और लगाते हैं। जैसे हम लिखते हैं एट होम, एट लास्ट हम बोलते हैं at last, at all, not at all, यहाँ पर भी एट का यूज़ होता है, at noon, at midnight, at night, at least, ये सारे वर्ड्स के आगे हमेशा एट लगता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आया होगा कि एट का यूज़ हम कहाँ कहाँ करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। Thanks for watching.